आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार, जय मां चंडी, जय शंकर। मैं आप सभी लोगों को और एक नए Video में स्वागत करता हूं। आज के Video में मैं आप सभी लोगों को मेरे दादाजी के द्वारा किया गया pashupatastra mantra का साधना का अनुभव तथा pashupatastra mantra को जो साधना कर चुके हैं उनके लिए कुछ प्रयोग बताऊंगा। तो आज के Video को चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं pashupatastra क्या है, pashupatastra का मेरे दादाजी जो साधना किए थे उसका अनुभव क्या है और उस pashupatastra जो लोग साधना कर चुके हैं उनके प्रयोग क्या है, उस pashupatastra को किस तरह से वो प्रयोग कर सकते हैं उसके ऊपर भी बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Video को और जानते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। तो पहले जान लेते हैं हम pashupatastra क्या है। pashupatastra का वर्णना महाभारत में आता है। अर्जुन जी ने तपस्या महादेव की कर, महादेव की जो तपस्या करके महादेव जी से pashupatastra अस्त्र जो है वो दिव्यास्त्र है, वो उस दिव्यास्त्र को प्राप्त किया था। pashupatastra एक ऐसा अस्त्र है जो अमोघ दिव्यास्त्र है। इस दिव्यास्त्र में इतनी शक्तियां हैं कि अगर इसका प्रयोग कोई सही ढंग से कर ले तो इस पृथ्वी का ध्वंस करने जितना शक्ति उस pashupatastra में है। ये एक महादिव्यास्त्र है। ये शिवजी के संहार रूप का एक प्राकट्य रूप है, यानी कि संहार रूप का जो प्रकट स्वरूप है, यानी कि संहार जो रूप है उसका जो पूर्ण शक्तियां हैं उस pashupatastra में विद्यमान है, एक तरह से बोला जाए तो। इसकी साधना जो मनुष्य करता है, कहा गया है tantra शास्त्रों में कि इस pashupatastra की साधना जो मनुष्य करता है उसके ऊपर कभी नवग्रह पीड़ा नहीं आती, नवग्रह उसके बस में हो जाते हैं, उसको सर्व सौभाग्य की प्राप्ति होती है, उसके घर में धन धान्य ऐश्वर्य आदि सिद्ध हो जाते हैं, यानी कि धन धान्य ऐश्वर्य हमेशा बने रहते हैं। पशुपतिनाथ की हमेशा कृपा उसके ऊपर बनी रहती है, यानी कि महादेव का कृपा उसके ऊपर हमेशा बना रहता है। कभी उसको भूत, डाकिनी, पिशाचिनी, बेताल इत्यादि का कोई भय नहीं रहता, नकारात्मक शक्तियों का कोई भय नहीं रहता उसको। इतना तक tantra शास्त्र में बोला गया है। तो यही था कुछ pashupatastra का इंट्रोडक्शन, आपको पता चल गया होगा। और नेट पे भी बहुत लोग पहले से भी जानते होंगे, नेट पे भी उपलब्ध है कि pashupatastra क्या है, उसके ऊपर आप जाके देख सकते हैं। मैंने छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दिया। अभी हम जानते हैं pashupatastra के जो साधना किए थे mere dada ji उसके अनुभव के ऊपर। mere dada ji को उनके गुरुदेव ने बोला था कि अभी तुमको माता का प्रत्यक्षीकरण हासिल हो चुका है, अभी तुमको एक और लास्ट साधना करनी है, वो साधना किसी दिव्यास्त्र की है, तुमको साधना करनी पड़ेगी। तो दादाजी ने हाँ बोल दिया था और उनके गुरु ने उनको पाँच से छः दिव्यास्त्रों का ज्ञान दिया था। उनमें से अघोरास्त्र, pashupatastra, यमास्त्र, नारायणास्त्र, ब्रह्मास्त्र आदि अन्यतम है। तो उसमें से दादाजी ने चुन के बस pashupatastra का ही साधना किया था।
दादाजी ने pashupatastra को जो साधना किया था वो टोटल एक साल का साधना था। हर रोज दादाजी सौ माला जाप किया करते थे। उनका जो माला था रुद्राक्ष का माला था। उन्होंने कुछ धातुओं को मिला के, तीन चार धातुएं हैं, उन धातुओं का नाम मैं नहीं ले रहा, उन धातु का नाम ले रहा हूँ, वो आपको सीधा बता दूं कि उन्होंने उन धातुओं को मिला के पाशुपतास्त्र अस्त्र बनाए थे वो, और उस अस्त्र का प्राण प्रतिष्ठा किए थे वो विधिवत तांत्रिक विधानों से, और हवन यज्ञ करवा के उसका प्राण प्रतिष्ठा करके उनका उपासना किया करते थे। तो अभी भी वो अस्त्र है पाशुपतास्त्र, तो कभी दिखा दूंगा मैं आपको फोटो करके। तो वो जो अस्त्र है, तो जब दादाजी साधना कर रहे थे उनका मैं छोटा छोटा करके अनुभव बता देता हूँ। उनको कुछ ज़्यादा अनुभव नहीं हुए थे क्योंकि पहले ही दादाजी माता के दर्शन प्राप्त कर चुके थे, यानी कि शक्ति के साधक होने के कारण उनको कुछ ज़्यादा अनुभव नहीं हुए। बस जो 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 अनुभव हुए हैं छोटे पैमाने पे मैं आपको बता देता हूँ। तो बहुत दिन साधना करने के बाद दादाजी को एक अनुभव हुआ कि अचानक से उन्होंने एक जाप कर रहे थे और उन्होंने देखा कि पाशुपतास्त्र हिल रहा है और हिल रहा है। तो जब उन्होंने देखा हिल रहा है तो उसको एकदम पकड़ लिया वो दादाजी ने और अच्छे से फिर से गाड़ के रख दिया। तो गाड़ने के बाद वो थोड़ा लूज हो गया, जिसकी वजह से दादाजी के हाथ में वो अस्त्र गिर गया और वो धारदार होने के कारण दादाजी का हाथ कट गया। जिस हाथ में माला लेकर जाप कर रहे थे, यानी कि राइट हाथ में, वो गिर गया, राइट हाथ उसमें लग गया, उस पाशुपतास्त्र में लग गया और दादाजी का हाथ कट गया। पहली चीज ये उनको अनुभव हुआ था। जब दादाजी ने ये अनुभव उनके गुरु को बताया कि उनके गुरु ने बोला कोई बात नहीं, तुम माता का नाम लेके साधना कंटिन्यू करो। तो दादाजी साधना फिर से कंटिन्यू करने लगे। फिर दो चार महीने गुजर गए, दादाजी को कोई दो चार महीने अनुभव नहीं हुए। फिर उनको एक अनुभव हुआ। दादाजी ने जब साधना यानी कि उस दिन का जाप कंप्लीट किया था, जाप कंप्लीट करने के बाद जब दादाजी ध्यान में बैठे थे तो ध्यान में बैठने के बाद वो देखते हैं कि उनके पास धीरे धीरे करके एक छोटा सा आलोक का पुंज यानी कि आलोक पिंड आ रहा है, उनके पास धीरे धीरे ध्यान में आ रहा है और जितना वो पास आया जा रहा है वो उतना बड़ा होते जा रहा है। दादाजी जब इसे ये देखे तो वो ध्यान उसके ऊपर और गहरे तरीके से करने लगे। वो दादाजी की धीरे धीरे पास आता गया और अचानक से दादाजी के आगे फट गया और दादाजी के अंदर वो ऊर्जाएं समाहित हो गई बोल के दादाजी ने ध्यान में देखा और अचानक से दादाजी बेहोश हो गए। थोड़ी देर के बाद जब दादाजी को होश आया तो वो देखे कि वो अपने आसर के ऊपर बेहोश पड़े थे और उन वो पसीने से लथपथ थे ये, और उनका शरीर एकदम पूरा जल रहा था, जैसे बोलते हैं ना हीट हो रहा था, मतलब गर्म हो गया था, इतना गर्म हो गया था। ये अनुभव जब उन्होंने अपने गुरु को बताया तो उनके गुरु ने बोला कि तुम सिद्धि के बहुत करीब हो, साधना कंटिन्यू करो। जब उन्होंने साधना फिर से कंटिन्यू की, बस साधना कंप्लीट होने को कुछ दिन ही बचे थे, साधना कंप्लीट होने को कुछ दिन ही बचे थे और दादाजी साधना ख़त्म करके सो गए थे। उस दिन एक दिन की बात है, उन्होंने प्रॉपर मेंशन नहीं किया कि कौन सा दिन है, लेकिन दिन की वो बता दिए हैं कि ऐसा अनुभव हुआ है बोल के।
तो वो जब सो गए थे तो सपने में एक बाबा उनको दर्शन दिए। उनके वो जो बाबा थे वो काले घने केस थे उन बाबा के, पूरे एकदम काले घने, ऐसे सफ़ेद वफेद भी नहीं, पूरा काला केस, यानी कि काला हेयर था उनका। जटाधारी थे, दाढ़ी बाल, दाढ़ी लंबा लंबे थे उनके, गले में रुद्राक्ष आदि माला धारण किए थे, ऊपर कोई वस्त्र नहीं था, नीचे केवल एक लंगोट धारण करके, हाथ में कमंडलू था और एक व्यास दंडिका बोलते हैं, वो व्यास दंडिका था, और हाथ में वो दादाजी के आगे खड़े थे और वो दादाजी को बोले कि बेटे तुम पाशुपतास्त्र की पूर कौन मतलब क्यों कर रहे हो साधना। तभी दादाजी बोलते हैं कि हे ऋषिमुनि, हे महोदय, हे आचार्य, मैं इस पाशुपतास्त्र का पूर्ण सिद्धि प्राप्त करने के लिए साधना कर रहा हूँ और मैं इस पाशुपतास्त्र का मेरे गुरु के कहे अनुसार पूर्ण सिद्धि को प्राप्त करना चाहता हूँ। तो उस महात्मा जो साधु थे उन्होंने बोले कि कलयुग में पाशुपतास्त्र का पूर्ण सिद्धि किसी को प्राप्त नहीं हो सकता, ये महादेव के द्वारा किलित किया गया है। पहली चीज़, जब तुमने इतने परिमाण में जाप कर लिया है और माता का कृपा तुम्हारे ऊपर है, इसी वजह से तुमको अर्ध सिद्धि तुमको प्राप्त हो चुकी है, यानी कि पाशुपतास्त्र का अर्ध सिद्धि तुमको प्राप्त हो चुका है। अभी तुम साधना पूर्ण करो, तुमको पूर्ण तरीके से पाशुपतास्त्र की सिद्धि प्राप्त नहीं हो सकती। कलयुग में किसी भी मनुष्य को पूर्ण तरीके से पाशुपतास्त्र की सिद्धि प्राप्त नहीं हो सकती, बस अर्ध सिद्धि तक वो पहुंच सकता है, वो भी अगर दिव्य कृपा है, यानी कि देवी की या फिर भगवान शिव की कृपा है तो। तो इस हिसाब से उन्होंने बोल दिया और सपना टूट गया। सपना टूटने के बाद उनके गुरुदेव, मेरे जो दादाजी थे उनके, उन्होंने उनके गुरुदेव को बताया। तो गुरुदेव ने बोला ठीक है, तुम साधना कंप्लीट करो, पूर्णाहुति करो और प्रयोग करो। तो जब एक क्या हुआ कि दादाजी ने साधना कंप्लीट कर लिया और हवन जो किया उस हवन का राख इत्यादि रख लिया। अभी मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ प्रयोग विधि, तो इसमें अनुभव भी है, प्रयोग भी है, शामिल है, आप जान लीजिए इससे। तो क्या हुआ एक दिन कि मेरे जो पापा थे, बच्चे थे, तो क्या हुआ कि पापा जी और उनके जो दो भाई थे उन खेत खलिहान में खेल रहे थे। तो पापा जी को किसी बुरा एक साया बोलते हैं, इस तरह से बोलते हैं ना कि ऊपर की हवा, ऊपरी हवा लग गई है, तो उस तरह से मेरे पापा को कोई ऊपरी हवा लग गई। तो जब ऊपर की हवा लग गई तो पापा जी घर में आके अजब अजब बिहेव करने लगे। तो दादाजी ने क्या किया कि वो जो पाशुपतास्त्र का हवन किए थे उसका जो राख है उसमें pashupatastra mantra का प्राकट्य मंत्र पढ़ के, अभी मैं और एक चीज़ बताता हूँ, पाशुपतास्त्र का दो मंत्र होते हैं, एक पाशुपतास्त्र का प्राकट्य मंत्र जिसको पाशुपतास्त्र आह्वान किया जाता है वो मंत्र, और दूसरा मंत्र पाशुपतास्त्र का मूल मंत्र जिससे पाशुपतास्त्र सिद्ध किया जाता है। बिना प्राकट्य मंत्र के आप पाशुपतास्त्र का प्रयोग नहीं कर सकते, या फिर बिना सिद्ध मंत्र के पाशुपतास्त्र को आप सिद्ध नहीं कर सकते। दोनों मंत्र pashupatastra sadhana के लिए जरूरी हैं। इधर मैं उस मंत्रों का उल्लेख या फिर वर्णना नहीं कर रहा हूँ, इसके ऊपर भी मैं आपको पहले बता दिया हूँ और अभी भी बता रहा हूँ। तो उन्होंने क्या किया, pashupatastra का प्राकट्य मंत्र पढ़ते हुए उस भस्म को अभिमंत्रित किया। pashupatastra मंत्र पढ़ते हुए पापा जी के मुंह में वो थोड़ा सा भस्म दे दिया और खिला दिया। थोड़े टाइम के बाद पापा जी को दो तीन उल्टियाँ हुई और पापा जी मेरे ठीक हो गए। ये एक अनुभव है। दूसरा अनुभव यह है कि गांव में एक औरत डाक मतलब क्या बोलते हैं, वो उसको डायन विद्या, डायन विद्या का सिद्धि किए थे। तो उस डायन के विद्या के माध्यम से वो औरत लोगों का बहुत क्षति कर रही थी। वो जो डायन थी, क्या होता है कि डायन विद्या एक सिद्धि होती है जिस मदद, जिसकी मदद से वो डायन यानी कि जो प्रेत को आप सिद्ध करोगे वो आपका शरीर ग्रहण कर लेता है और लोगों का अहित करता है इत्यादि। उस विद्या को किसी औरत ने सिद्ध किया था। तो दादाजी को बोले, बोले उन जो कि हमारे इधर गांव के लोग थे, तो दादाजी को बोले, तो दादाजी ने क्या किया, उस मंत्र को यानी कि वो जो pashupatastra के जो मंत्र हैं उस मंत्र में बढ़ते हुए पानी लेके अपने हाथ में उस डायन के ऊपर छिड़क लिया। छिड़कने के बाद डायन को खून की उल्टियाँ हुई और उसका डायन विद्या बंद हो गया उस दिन से, और उस दिन के बाद उसके ऊपर कभी भी डायन का आवेश नहीं आया। ये था दूसरा प्रयोग दादाजी ने किया था। तीसरा प्रयोग यह है कि, कि एक व्यक्ति था जिसके ऊपर नवग्रह पीड़ा बहुत हो रहे थे। तो दादाजी ने क्या किया, नवग्रह यज्ञ किया और नवग्रह यज्ञ में नवग्रह पीड़ाओं को शांत करने के लिए pashupatastra यज्ञ भी किया, यानी कि नवग्रह और pashupatastra का सम्मिलित यज्ञ किया। और यज्ञ में ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने एक हज़ार आठ आहुति डाली थी और इतने में ही उसका जीवन सुधर गया। और वो व्यक्ति का जो बुरा हो रहा था यानी कि नवग्रह पीड़ा वो झेल रहा था, वो नवग्रह पीड़ा उनका बंद हो गया। दादाजी ने जो हवन किया था वो शुद्ध घृत से और तिल यानी कि जो सफ़ेद तिल होते हैं, सफ़ेद तिलों से किया था। उसका प्रयोग मेरे पास नहीं है, वो कुछ और ही प्रयोग था, pashupatastra का था, लेकिन वो कुछ डिफरेंट प्रयोग था। मैं जितना जानता हूँ उसके ऊपर मैं बता दे रहा हूँ। तो इसी प्रकार से दादाजी ने प्रयोग किए थे। तो दो चार प्रयोग मैंने आपको बता दिया। अपने अभी मैं आपको अपने तरफ से एक प्रयोग बता देता हूँ। ये तो था दादाजी के कुछ अनुभव, अभी मैं आपको अपने तरफ से एक प्रयोग बता देता हूँ कि अगर किसी के ऊपर ऊपरी बाधा है, उसको आप पानी में pashupatastra मंत्र सात बार पढ़ के फूंक मार के यानी कि पानी को अभिमंत्रित करके पिला दीजिए, बंदा ठीक हो जाएगा, अगर आपने pashupatastra का साधना सही तरीके से किया है तो। पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर किसी के ऊपर भूत प्रेत बाधा है तो अपने ऊपर चंडी कवच लगा के उसके लिए हवन कर दीजिए, उसका भूत प्रेत बाधा उतर जाता है। इसमें एक रिस्क है, अगर आपके पास इतना ताकत नहीं है, इतना साधना आपने pashupatastra का नहीं किया कि आपको वो भूत प्रेत उधर से निकल जाए, तो आपको उसमें क्षति भी हो सकती है। ये चीज़ का ध्यान रखते हुए ये प्रयोग इत्यादि को कीजिएगा। अगर जिसके ऊपर भूत प्रेत ऊपरी बाधा है तो ये चीज़ को देख के ही प्रयोग कीजिएगा, गुरु के सानिध्य में कीजिएगा। पहले बात यह है कि माता चंडिका के द्वारा दिया गया गुप्त विद्या का प्रयोग करके हुए एक हवन किया जा रहा है, यानी कि हवन करना शुरू किया जा रहा है। उस हवन का बेनिफिट यह है कि अगर आपके ऊपर नवग्रह पीड़ा है तो नवग्रह पीड़ा कट जाएंगे, रोग मुक्ति होंगे, तथा आपके ऊपर अगर कोई तंत्र बाधा है वो भी नष्ट हो जाएंगे। तो जिन लोगों को अपना तंत्र बाधा, रोग मुक्ति तथा जो नवग्रह पीड़ा से दूर होना चाहते हैं, यानी कि नवग्रह पीड़ा कम करना चाहते हैं, वो लोग नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है, उसमें मेल करें या फिर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप में जाके ज्वाइन होकर हमको पर्सनल मैसेज करें। करने के बाद हम आपको एक दक्षिणा बता देंगे। वो जो दक्षिणा इधर भी बता दे रहे हैं कि उसका जो दक्षिणा है वो ग्यारह सौ रुपये रखा गया है। आपको पेमेंट करने के बाद आपको विधि विधान बता दिए जाएंगे कि किस हिसाब से आपको जिस दिन आपका हवन किया जाएगा उस दिन आपको किस तरह से खान पान इत्यादि रखने वो बता दिए जाएंगे। आप सभी लोग उस हवन को अपने मोबाइल पे वीडियो कॉल के माध्यम से देख सकते हैं। सबका हवन अलग अलग दिन, अलग अलग समय और अलग अलग तिथियों के अनुसार किया जाएगा, इसलिए सबके लिए अलग अलग हवन किया जाएगा जो लोग अपने अपने अनुसार बुक करेंगे। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक और मेल आईडी दिया गया है, जाके मैसेज कीजिए, पर्सनल मैसेज कीजिए या फिर मेल आईडी पे मेल कीजिए और अपना हवन बुक करवा लीजिए और अपना घर का तथा अपना कल्याण कीजिए। तो यही था कुछ आज का Video. अगर सभी को अच्छा लगा लाइक कर दे, Share कर दे, सब्सक्राइब कर दे। और एक बात हम पहले ही बता दें कि अगर आप सभी लोगों को pashupatastra के मंत्र साधना चाहिए पूरा विधि विधान से, पूरा विधि विधान गुप्त विधि विधान के माध्यम से चाहिए, तो कमेंट बॉक्स में जाके आप कमेंट कर दीजिए। अगर लोगों का कमेंट आएगा तभी जाके मैं उसके ऊपर Video बना दूंगा। तो ये था कुछ आज का Video. अगर सभी को अच्छा लगा लाइक कर दे, Share कर दे, सब्सक्राइब कर दे। जो लोग नए हैं सब्सक्राइब करके घंटी वाला बेल आइकन ऑल पे सेट कर, ताकि मैं जो भी Video अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक पहले पहुंच जाए। तो आज के लिए इतना ही था। सभी को मेरा नमस्कार, जय मां चंडी, जय शंकर। मिलता हूँ आप सभी लोगों को और एक किसी नए Video में।